नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study channel पे। फिर से दोस्तों आप सभी के बीच आज लेटेस्ट अपडेट के साथ में इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में। वही दूसरी तरफ बात करें उनहत्तर हज़ार के शेष छात्रों के नियुक्ति पत्र को लेकर बची हुई सीटों पर चयन सूची के बारे में। साथ ही अगर बात करें बेसिक अधिकारियों पर कोर्ट से फटकार लगी है, छत्तीस पाँच सौ नब्बे के विद्यालय आवंटन को लेकर बात करने वाले हैं। तो वन बाय वन सारी अपडेट हम कवर करते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं।
अगर आप यूपी टीईटी की प्रिपरेशन करें तो अनअकैडमी लेकर आया टीईटी चैंपियनशिप टेस्ट। इस टेस्ट को आप लाइव अटेम्प्ट कर सकते हैं और साथ ही जीतने का मौका मिलेगा अमेजन के वाउचर्स। इस टेस्ट को आप तेरह दिसंबर शाम छह बजे से अटेम्प्ट कर सकते हैं। साठ मिनट का ये टेस्ट होने वाला है जिसमें आपके हिंदी, सीडीपी, इंग्लिश, सीबीएस के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ये टेस्ट बिल्कुल फ्री है, लेकिन इसके विनर्स को मिलेंगे अमेजन के फ्री वाउचर्स। फर्स्ट रैंक वालों को पांच हजार, सेकंड और फिफ्थ वालों को मिलेंगे एक हजार, सिक्स और टेंथ रैंक वालों को मिलेंगे five hundred Amazon voucher. Link video की डिस्क्रिप्शन में है, आज ही एनरोल करें। India largest learning platform Unacademy लेकर आया एस यूपी टीईटी दो हजार इक्कीस के लिए कंप्लीट बैच कोर्स बारह दिसंबर से। इस बैच को आप एक्सेस कर सकते हैं अगर आप यूपीटीईटी की बेहतर प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आज ही ज्वाइन करें इस बैच को यूपीटीईटी दो हजार इक्कीस के लिए। ज्यादा जानकारी के लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप टीईटी की प्रिपरेशन करें तो अनअकैडमी लेकर आया TET T twenty daily test series top educators के द्वारा, जिसमें सीडीपी, इंग्लिश, हिंदी और अदर सब्जेक्ट के जो टेस्ट हैं वो आपको देखने के लिए मिलेंगे। टेस्ट हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा। साथ ही करंट अफेयर का एनालिसिस भी आप सभी को मिलेगा टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। एक दिसंबर से लेकर इकतीस दिसंबर तक आप इसे अटेम्प्ट कर सकते हैं शाम छह बजे से। ज्यादा जानकारी के लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, आज ही एनरोल करें, वो भी बिल्कुल फ्री। अनअकैडमी पर प्लस सब्सक्रिप्शन लेकर आप अनलॉक कर सकते हैं बहुत सारे फीचर्स को, घर से बैठकर लाइव पढ़ सकते हैं, अनलिमिटेड एक्सेस कर सकते हैं सभी कोर्सेज पर, प्रैक्टिस टेस्ट अटेम्प्ट करने का मौका मिलेगा। साथ ही जो बैच कोर्सेज होंगे उनको भी एक्सेस कर सकते हैं, मेंटरशिप एंड गाइडेंस भी मिलेगी। साथ ही एग्जॉस्टिव कवरेज होगी सभी सिलेबस पर, रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशन भी होगा। साथ ही लाइव टेस्ट आप सभी अटेम्प्ट कर सकते हैं, स्टडी मटेरियल भी मिलेगा पीडीएफ फॉर्मेट में। आज ही एनरोल करें, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। अनअकैडमी पे आप कोई भी सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं one month, three month, six month और साथ ही ट्वेल्व मंथ के लिए, सभी के प्राइसेस आप सभी के सामने दिए गए। सभी बैच को एक्सेस करने के लिए एक ही सब्सक्रिप्शन काफी है। आज ही सब्सक्रिप्शन लें अनअकैडमी पर, साथ ही इस्तेमाल करें R R G T T code, इससे आपको मिलेगा टेन परसेंट।
तो जैसा कि आप सभी को पता है कि प्रदेश के अंदर बहुत सारी भर्तियों का जो इंतजार है वो किया जा रहा है, लेकिन ऐसे में उससे पहले मैं आप सभी को अधिकारियों के बारे में थोड़ी जानकारी देना चाहूँगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि यूपी के अंदर जब भी कोई वैकेंसी निकलती है उसके बाद से कहीं ना कहीं मामला लंबित हो जाता है और उसके पीछे एक बड़ा हाथ देखने के लिए मिलता है जो होता है दोस्तों यहाँ पे अधिकारियों का, चाहे वो TGT-PGT 2016 की भर्ती हो या फिर 2020 की, जिसका पंद्रह दिन बाद विज्ञापन निरस्त कर दिया गया। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती दो साल बाद पूरी हुई। एल टी ग्रेड की बात करें, अड़सठ हज़ार पाँच सौ की बात करें या फिर इसके अलावा और भी तमाम ऐसी भर्तियां लंबित हैं जिनको लेकर समय समय पर अधिकारियों की गलती की वजह से अभ्यर्थी को नुकसान झेलना पड़ता है। लेकिन ऐसे में कहीं ना कहीं यहाँ पर अधिकारी इन मामलों को लेकर सीरियस नहीं होते हैं। एक मामले में सामने आया है कि सरकार की तरफ से अगर बात करें उनतालीस हज़ार ऐसे मुकदमे लगे हुए हैं जिनमें सरकार के पक्ष का इंतज़ार किया जा रहा है। जब तक सरकार अपना पक्ष नहीं रख देती तब तक मामला यहाँ पर निस्तारित नहीं होगा। तो आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं ये कई विभागों की बात की जा रही है, चाहे अगर बात करें भर्तियों से संबंधित हो या फिर अगर बात करें UPPSC, UPSSSC, जिसमें सचिव के नीचे आप सभी को नाम भी देखने के लिए मिल रहे हैं। इतनी बड़ी संख्या के अंदर जो पक्ष देने वाले हैं और मुकदमे तो बहुत सारे जिनका कोई यहाँ पर तोड़ ही नहीं है ना।
तो इसी क्रम में अगर बात करें, यहाँ पर कोर्ट की तरफ से फटकार भी लगी, जैसा कि आप सभी को नीचे देखने के लिए मिल जाएगा। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने अपने आदेश का पालन नहीं करने पर मुख्य सचिव बेसिक शिक्षा रेणुका कुमार को तलब कर लिया, उन्होंने कहा, और साथ ही उनसे स्पष्टीकरण भी मांगा है, पूछा है कि यहाँ पर उनकी तरफ से अवमानना कानून के तहत कार्रवाई शुरू की जाए या फिर पूर्व जो अदालत ने आदेश दिया था उसके पालन में और अवसर दिया जाए, क्योंकि उनकी तरफ से यहाँ पे कहा गया कि इससे पहले हम जब आदेश देते हैं तो ऐसे में अधिकारियों को आदत पड़ चुकी है उस आदेश का पालन न करना, और कहीं ना कहीं फिर बाद में जो याचिकाकर्ता होते हैं उनको विवश होना पड़ता है अवमानना याचिका दाखिल करनी, और साथ ही आदेश न मानने की उन्होंने आदत सी बना ली है। उसी क्रम में यहाँ पर नीचे आप सभी के सामने देखने के लिए मिलेगा, जो याचिका फाइल की गई थी वो रामदयाल अन्य की तरफ से देखने के लिए मिली है और न्यायमूर्ति बी के बिरला सर की सुनवाई देखने के लिए मिली थी, जिनके माध्यम से यहाँ पर टिप्पणी की गई है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं चाहे वो बेसिक के अधिकारी हों या फिर माध्यमिक के, जब भी कोई मामला लेकर जाते हैं तो इन मामले को ख़त्म करने के बजाय और लंबित करवा देते हैं। तो ऐसे में ये तो बात हो जाती है अधिकारियों को लगी फटकार के बारे में। वहीं दूसरी तरफ बात करें, मुख्यमंत्री सर की तरफ से हाल ही में एक घोषणा की गई, जैसा कि आप सभी ने देखा कि यहाँ पे एल टी शिक्षक भर्ती के बारे में जानकारी दी गई है कि 8000 लगभग इक्यासी सौ पदों पर आप सभी को जो वैकेंसी है वो देखने के लिए मिलेगी। उसके बाद से बहुत सारे अभ्यर्थी की तरफ से यहाँ पे कहीं ना कहीं TWITTER वार शुरू कर दिया गया, अपनी मांगें रखनी शुरू कर दी गई कि आगामी समय के अंदर नई शिक्षक भर्ती की जो संख्या होनी चाहिए लगभग सतानवे हज़ार हो, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थी यहाँ पर चयनित हो पाएँ, क्योंकि बैठने वालों की संख्या यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाली है। यूपी टी 2019 हो जाने के बाद से कोई वैकेंसी आई नहीं, अब ऐसे में जो वैकेंसी आने की संभावना बन रही है वो यूपी टी 2020 के बाद है। उसी क्रम में आज अभ्यर्थियों के माध्यम से एक बड़ी संख्या के अंदर आप सभी को यहाँ पर ग्रैंड TWITTER कैंपेन देखने के लिए मिलेगा, जिसके अंदर जो आप सभी के सामने हैशटैग लिखे हुए योगी जी रिलीज 97 के यूपी पीआरटी जियो, मतलब कि शासन आदेश की जो मांग है वो की जाएगी। ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थी सेम टू सेम हैशटैग का इस्तेमाल करें। तेरह दिसंबर मतलब कि आज सुबह दस बजे से लेकर एक बजे के बीच में आप सभी को यहाँ पे इस्तेमाल करना है। लगातार आप लोग यहाँ पे इस्तेमाल करिए, अपनी मांगों को रखिए। उसी को लेकर अभ्यर्थी चाहते हैं कि जो अगली भर्ती हो कम से कम सतानवे हज़ार पदों पे हो। अभ्यर्थियों की मांगें ये भी हैं कि यूपी टीईटी से पहले वैकेंसी आ जाए, लेकिन संभव नहीं लगता है कि आएगी, लेकिन पदों की संख्या बढ़ करके आएगी तो इससे कहीं ना कहीं अभ्यर्थियों को बेनिफिट होगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थियों को शेयर करते रहें, ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थियों को जोड़ते रहें, जो खासकर उनहत्तर हज़ार से रह गए और कहीं ना कहीं पिछले दो साल से नई शिक्षक भर्ती का इंतजार कर रहे हैं, उन सभी के लिए तो बहुत आवश्यक है। तो ऐसे में आज सतानवे हज़ार विज्ञापन के लिए अभ्यर्थियों के माध्यम से जो मुहिम है वो शुरू की गई है, ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थी जुड़ेंगे, उम्मीदें भी ऐसी हैं। वहीं दूसरी तरफ हम बात करें अभ्यर्थियों की तरफ से यहाँ पे ये भी मांगें रखी जा रही हैं कि आगामी समय के अंदर मुख्यमंत्री सर यहाँ पे घोषणा करें कि पदों की संख्या कितनी रहने वाली है, कब से वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी, जिससे कि अधिकारी इस पर कार्य करना शुरू कर दें, क्योंकि एलटी ग्रेड को लेकर शासन स्तर पर एक पत्र जारी किया गया है जिसके अंदर जानकारी दे दी गई UPPSC को कि भाई जैसे ही आप सभी का यहाँ से मामला क्लियर होता है पुरानी भर्ती का, उसके बाद से आगामी समय के अंदर नई शिक्षक भर्ती आप सभी को यहाँ से देखने के लिए मिल जाए। तो ऐसे में अभ्यर्थी भी चाहते हैं कि उनहत्तर हज़ार को लेकर भी यहाँ पे एक इस प्रकार का शासन आदेश जारी किया जाए कि उनहत्तर हज़ार हो जाने के बाद आगामी समय के अंदर नई शिक्षक भर्ती की जो तैयारियाँ वो शुरू कर दी जाएँ। तो ऐसे में देखते हैं क्या क्या चीज़ें आज निकलती हैं। वहीं दूसरी तरफ हम बात करें, लेकिन उससे पहले जितने अभ्यर्थी देखें वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दिया करें, और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य दबाएं। तो लाइक कर दिया ना। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि यहाँ पे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर दो अभ्यर्थी काफ़ी ज़्यादा इंतजार कर रहे हैं। एक तो वो हैं जो विद्यालय आवंटन को लेकर बैठे हुए हैं, दूसरी तरफ वो अभ्यर्थी यहाँ पे लगातार मांग कर रहे हैं कि भाई थर्ड चयन सूची का यहाँ पे जल्दी से जल्दी जारी करवा दी जाए, जिसको लेकर मैंने आपको बता दिया है चौदह तारीख को धरना प्रदर्शन भी होगा, जहां पर अभ्यर्थियों की मांगे हैं संशोधन को लेकर, थर्ड काउंसलिंग को लेकर बाईस हज़ार सीटें जुड़वाने के लिए। बाईस हज़ार सीटें अगर जुड़ती हैं तो अभ्यर्थियों को बेनिफिट मिल सकता है, लेकिन मैंने इसके बारे में कई बार आप सभी को बता दिया है। अब ऐसे में अधिकारी कल मुलाकात हुई थी, उनकी तरफ से भी कोई जानकारी नहीं दी गई है। धरना प्रदर्शन के बाद क्या क्या चीज़ें निकलती हैं वो आप सभी को बताया जाएगा। लेकिन जैसा कि आप सभी को बताएं कि ज़्यादातर अभ्यर्थी जो है पूछे सर सीटों की संख्या कितनी प्लीज़ बताइए, लेकिन कहीं ना कहीं अधिकारियों की तरफ से सीटों की संख्या नहीं आ पा रही है। उसका रीज़न क्या है मैं आपको दिखाना चाहूँगा। जैसा कि आप सभी को बताया गया था कि आगामी समय के अंदर बारह तारीख को नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे और उसके बाद से यहाँ पे सड़सठ या आठ सौ सड़सठ सभी को नियुक्ति पत्र मिल जाएंगे। लेकिन दूसरी तरफ जैसा कि आपको पता है कि चार तारीख को शासन आदेश जारी किया गया जिसमें त्रुटियों से राहत मिली। अब ऐसे में और भी अभ्यर्थियों को जो त्रुटि संशोधन वाले उनको सोमवार को नियुक्ति पत्र दिए जा रहे हैं। इसी वजह से अभी तक यहाँ पर सीटों की संख्या स्पष्ट नहीं हो पा रही है। शासन प्रशासन की तरफ से तमाम तरीके के संशोधन करवाने के बाद ही आप सभी को यहाँ से नियुक्ति पत्र देखने के लिए मिलेंगे। इसी वजह से यहाँ पर अभी तक सीटों की संख्या शासन की तरफ से नहीं दी गई है, क्योंकि जो त्रुटियाँ थी उनको लेकर यहाँ से राहत दी गई है। अब कौन-कौन सी त्रुटियाँ बची हैं, एक शासनादेश और जारी हुआ था कल परसों, आप सभी को याद ही है, है ना, जिसमें निरस्त करने की मांग की गई थी लेकिन बाद में मना कर दिया। तो उसी क्रम में यहाँ पर और भी अभ्यर्थियों फैसला लिया जा सकता है। इसी वजह से पदों का ब्यौरा अभी तक नहीं दिया गया है। हालांकि कोर्ट की तरफ से और साथ ही बात करें सचिव ने कल एक नोटिस जारी किया था, उसमें कहा था कि यहाँ पर जानकारी दी जाए कितने त्रुटि वालों को नियुक्ति पत्र दे दिए गए, क्या-क्या त्रुटियाँ हैं। तो ऐसे में अभी शेष अभ्यर्थियों को जो नियुक्ति पत्र हैं वो सोमवार को भी मिलेंगे, मतलब कि कल। तो लगातार यहाँ पे जो प्रक्रिया है वो जारी, और जब तक सबको नियुक्ति पत्र नहीं मिल जाते हैं तब तक सीटों की संख्या सामने निकल करके नहीं आएगी। लेकिन सीटों की संख्या पाँच छः हज़ार रहने की संभावना बन रही है। बाकी आप लोग इंतजार करें, जो मैंने आपको जानकारी पहले से ही दी है। तो ये तो बात हो जाती है शेष अभ्यर्थियों के नियुक्ति पत्र के बारे में। यहाँ पे भी आप सभी को जानकारी देखने के लिए मिल रही है। और जो शासनादेश कल मैंने आपको बताया था कितने अभ्यर्थी को नियुक्ति पत्र मिले, उसी के बारे में अखबारों के अंदर भी आपके सामने जानकारी आ जाती है कि सरकार ने यहाँ पर डाटा मांगा है। वहीं दूसरी तरफ अभ्यर्थियों की तरफ से बची हुई सीटों पर नई चयन सूची की जो मांग है वो की जा रही है। हालांकि मैंने आप सभी को कहा था कि सरकार को थोड़े दिनों का आप सभी को समय दे देना चाहिए। जैसे ही यहाँ से आगामी समय के अंदर सड़सठ हज़ार आठ सौ सड़सठ की जो प्रक्रिया है पूरे तरीके से समाप्त हो जाएगी, उसके बाद में थर्ड चयन सूची को लेकर सरकार पर जो दबाव है बनाया जाएगा। हालांकि अभ्यर्थी कल ज्ञापन के माध्यम से इस कार्य को करने वाले हैं अपने जिला स्तर पर साथी सचिव के सामने, लेकिन ऐसे में थर्ड काउंसलिंग को लेकर जो भी अभ्यर्थी इंतजार कर रहे हैं उनको कम से कम इस दिसंबर महीने तक का तो इंतजार करना ही पड़ेगा। उसी के बाद में नई चयन सूची आप सभी को यहाँ से देखने के लिए मिल जाएगी, जो कि थर्ड काउंसलिंग के लिए होगी। इसी वजह से अभी तक ना तो किसी गुणांक तक पहुँचा जा सकता है और ना ही अगर बात करें सीटों की संख्या को लेकर। थोड़ा सा और आप सही पेशेंस रखिए, जो भी जानकारी निकली लगातार online Adda for study channel के माध्यम से दी जा रही है। तो ऐसे में ये तो बात हो जाती है दोस्तों अगर बात करें थर्ड काउंसलिंग को लेकर। वहीं दूसरी तरफ बात करें विद्यालय आवंटन को लेकर, अगर आप लोगों को याद होगा तो तीन से चार दिन पहले मैंने आपको एक बार जानकारी दे दी थी कि आपका जो विद्यालय आवंटन है वो बारह तारीख से देखने के लिए मिलेगा। उसके तीन दिन बाद आप सभी ने देखा कि समाचार पत्रों के अंदर आपको जानकारी मिली कि आपका जो विद्यालय आवंटन है वो बारह तारीख से होगा। फिर उसके बाद आप सभी को मैंने जानकारी दी कि विद्यालय आवंटन अब आपका चौदह तारीख से देखने के लिए मिल सकता है। तो ऐसे में यहाँ पे भी आप सभी को दिखाना चाहूँगा, आज भी समाचार पत्रों के माध्यम से जानकारी आप सभी के सामने आ रही कि आगामी 24 मतलब 14 दिसंबर से माफ़ कीजिए स्कूल आवंटन की जो कार्रवाई वो संभावित है। अभी इसको लेकर कोई शासन आदेश नहीं आया है। विभाग स्कूल आवंटन की तैयारी कर रहा है। जिले में एकल बंद पड़े स्कूलों की सूची शासन के पास है। तो ऐसे में आगामी समय के अंदर चौदह तारीख से आपको विद्यालय आवंटन देखने के लिए मिल सकते हैं, जो कि संभावित है। जो जानकारी मैंने भी आप सभी को दी थी, तो यही हमारे अधिकारियों के सूत्र होते हैं जिनके माध्यम से जानकारी निकल आती है। मैंने आपको पहले ही बता दिया था बारह, उसके बाद में मामला आगे बढ़ा, वो भी मैंने आपको बताया था। हालांकि अभी चौदह तारीख है, लेकिन जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि चौदह तारीख को भी नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे, तो चौदह को होगा कि नहीं होगा इसको लेकर आपको इंतजार करना पड़ सकता है, क्योंकि जब तक पूरे सड़सठ हज़ार आठ सौ सड़सठ को नियुक्ति पत्र नहीं दे देते तब तक शायद विद्यालय आवंटन के लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि अभी थोड़े बहुत त्रुटि संशोधन वाले जो रह गए उन पर फैसला लेना बाकी है, उसी को लेकर लगातार यहाँ से जो कोशिश है वो की जा रही है। तो ऐसे में ये थी दोस्तों सारी की सारी लेटेस्ट अपडेट। मुझे उम्मीद है आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.